बारतिय जनता पार्टी के राष्टिय अत्विक जी, मंतर विराजमान, पार्टी के सभी वरिष्ट नेतागन, और मेडिया के सबसाथियों सबसे पहले तो हमारे पुर्वक के वक्ताओं ने जो बाते रखी है, उस सब के नीचे मैं अपना स्विक नेचर कर देता हूँ और इसलिए रीपीट करने के ज़रूरत में पड़े हैं मैं आज इस इतने बड़े मीडिया का समूह है तो आपका भी और देशवासियों का गत पांच वर्ष में जो सहयोग मिला, समर्थन मिला और ये जन सहयोग का ही कारण है कि हम इस कार्य को सफलता पुर्वक कर पाएं और इसके लिए मैं देशवासियों का आप सब का रज़य से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता आमान नरिते ये स्वाभाविग हैं कि चुनाव के पहले हर राजनेतिक दल अपनी मतनी बात लेकर क्या आती है लेकिन राजनाजी के नेत्रुत्व में हमारे अद्धिक जी ने जो कमेटी बनाई थी उसने पिछले दो तीन महें ने लगातार महनत की और एक प्रकार से जन के मन की बात उनकी आशा, आपेक्षा, आकांख्षाओं को सुनना, समझना और एक डॉक्युमेंट में भले सब कुछ ना आ जाएं लेकिन उनकी मुल्भूस बातों को पकड़ करके आगे चलने का ये जो महनत की एस्टीम ने है मैं इस्टीम को रदय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ शायद हिंदुस्तान में पहली बार इतनी बड़ी मात्रा में सरकार किन बातों को लेकर आगे काम करें जनता को इतनी बड़ी मात्रा में विचार मिमस हुआ है ये हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हुआ है और ये लोक तंत्र का ट्रू स्पिरीट है और उसको हमने आगे बढ़ाने का प्रयास किया है आपने देखा होगा कि मैनिफेस्टों में तीन प्रमुब बातों का उलेक किया गया है और उसी के आज़ पास हमारा पूरा ये डॉक्यमेंट तयार हुआ है राष्टवाथ ये हमारी प्रेरणा है अन्तियोदय ये हमारा दर्शन है और सूसाशन ये हमारा मंत्र है इस पूरी रचना जो है उसमें एक आम तोर पर ये मैनिफेस्टो 2024 के लिए है लेकिन देश की जनता हमारा हिसाब जंग से मांग सके इसलिए पहली बार हमने साहस किया है कि इंटरिम भी हमारा हिसाब लिया जाए और वो है 2022 आज़ादी के 75 साल होंगे तब तक हमने देश के महपुर्शों ने जिन सपनों को लेकर के आज़ादी का जंग किया था आज़ादी के लिए बलिदान दिये थे जब आज़ादी के 75 साल होंगे तब हम उनके सपनों का भारत समर्पित करने की दिशा में कुछ एहम काम कर ले तूरा कर ले इस उद्दे से 75 वर्ष, 75 लक्ष यह हमने ताय किये हैं 75 निश्चित कदम हमने ताय किये हैं यह अपने आप में time bound, well defined शायद ही कोई गोष्णा पत्र में या संकल्प पत्र में आप पहली बार देख पाते होंगे उसी साथ साथ हम जब यह मैनिफेस्टों को लेकर के आए है तो साब है हमारे मन में one mission one direction हम देश को सम्रुद्ध बनाने के लिए सामान्य मानवी के ससक्ति करण को लेकर के जन भागी दारी को बढ़ाते हुए लोग तांत्रिक मुल्यों को महत्मय देते हुए और सरकार की सबसे बड़ी कसोटी यह नहीं होती है कि आपने क्या किया सरकार के सबसे बड़ी कसोटी है लास्ट माइल डिलिवरी के और इसलिए बन मिशन बन डायरेक्शन लेकर के हम आगे बढ़ना का हमारा निर्जारित मंत्र हैं उसी प्रकार से हमारे सबाज में विविदता है भाषा की यह विविदता है जीवन सर की भी विविदता है शिख्षा में भी विविता है जीवन सैली में भी विशेथा है और इसलिए एक ही डंडे से सबको हांका नहीं जा सकता और इसलिए विकास को हमने मल्टी लेयर बनाने के दिशा में इसमें हमने समाहित करने की पुरी कोशिश की है गां हो शहर हो अगडा हो पिछड़ा हो दलीद ऊपीडीट हो शोषीं तो बंचित हो अदिवाशी आधिवासी हो पुरूश हो मैला हो नवजवान हो सेनियर से डीजन हो हर एक को एक प्रकार से मल्टी लेयर हमने सकी कि सबको एड्रेस करने की कोशिश किये दूसरा हमने प्रयास किया है मल्टी डाइमेशनल कि जैसी जहां आवश्यक्ता उस प्रकार से हम आगे बढ़ना चाहते हैं एकी खांचे में एकी सांचे में एकी धांचे में चीजों को समाहित करके हम परणाम नहीं ला सकते हैं राजनीती चल सकती है लेकिन देशनीती चलाने के लिए देश को आगे बढ़ाने के लिए हमने मल्टी डाइमेंशनल लेवल पर काम करना होता है उसको हमने इसमें लेने का पुरा प्रयास किया है अब जैसे उदहान के लिए आने वाले दिनों में भारत के सामने जो कुछ कठिनाईया नजर आ रही है जैसे पानी खास करके मैं आज जब तमिल नाड़ू की गहराई में जाता हूं तो ध्यान में आता है कि आने वाले दिन कितने संकट वाले जा सकते हैं राजस्तान गुजराज जैसे प्रदेश सदियों से पानी के अभाव में जीए हैं उन्होंने अपने रास्ते खोजे हैं लेकिन आज भी देश के कई प्रदेश हैं उनके लिए भारत सरकार ने गंबीरता से सोच करके समस्याओं का समाधान करना होगा और एक लंबी योजर कि जल की बात करता हूं तो जल भी पी लेता हूं हम एक अलग जल शक्ति मंत्राले बनाएंगे हमने इस बजेट में मचवारों के लिए और कोस्ट्रलीरिया है में ही मचवारे भाई बैन ऐसा नहीं है हमारे देश की नदी तटकी संस्कृति में मचवारे एक बहुत बड़ी एकनोमिकल एक्टिविटी का साब माध्यम रहे हैं और इसलिए हमने इस बजेट में मचवारों के लिए एक अलग मंत्राले की बात बजेट में कही थी हम आने वाले दिनों में जल शक्ति एक अलग मंत्राले बनाएंगे नदियों का आप्टिमम उटिलाजेशन पानी का कैसे हो कोई हैंड पंप लगाए और चुनाव जीच जाते थे वो एक जमाना था लेकिन आप माताओं बहनों को पानी की दिक्कत से मुक्त करके नल से जल कैसे पहुँचाए इस पर हम काम करना चाहते हैं हम पानी के समन्द में एक स्पेशल टास्पोर्ज एक मिशन मोड में रचना करके उसका हम एक बहुत बड़ा बल दे करके काम करना चाहते हैं और खास करके मैं तो तमिलाडो के लोगों से मिला था ये विचान हमारे मन में कई छोटे छोटे इलाकों से दूर सुदूर लोगों ने हमें जो मन की बात भेजी इसमें आया है और उसको लेकर के हमने इसका महत्मा समझा है और उसको हम आगे ले जाना चाहते हैं हम लोगों ने 2014 से 2019 हमारे सारे कामों को देखेंगे यह बत सही है कि कोई भी सरकार होती है बहुत लोगों को बुरा लगता है क्योंकि उससे कुछ लोगों के जो मूल एजेंडा है उसको तकलीफ होती है लेकिन यह सही है कि गई बती हुई सरकार और हमारी सरकार का मुल्यांकन तथ्थों के आधार पर होना चाहिए और 2014 से 2019 अगर एक शब्द में कहना है तो हमारे सभी कारियों के रचना के मूल में सामान्य मानवी की जो आवशक्ता है उसको एड्रेस करें हमारे सारे कामों को उसको हमने बल दिया लेकिन देश जिस उमंग और उत्सा के साथ सपनों के साथ चल पड़ा है जो काम पचास पचपन साड़ के कालखन में होना चाहिए था वो मुझे 2014 से 19 के बीच में करना पड़ा है लेकिन उसके अनुफव के आधार पर उस सफलता के आधार पर इस बार हमने पहले आवशक्ताओं को ध्यान में रख करके शासन चलाया अब सामान्य मानवी की आकांच्छाओं को ले करके हम क्या कर सकते हैं उसको गोशना पत्र में लेके आ आवशक्ताओं की पूरती अपने आप नहीं नहीं आकांच्छाई जगाती है अपने देखा होगा हमने हिंदुस्तान का पूरा मैपिंग किया सब दिस्टिक का और देश में करीब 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 डेट सो डिस्टिक ऐसे निकाले कि जहां मिनीमम कुछ चीजों पर और बल दे पस्चिम भारत और पूर्वी भारत दोनों बराबरी कैसे करें पूर्वी भारत को बल कैसे दे और उसमें हम काफी कुछ आवशक्ताओं को एड्रेस कर पाए हैं अब आकांच्छाओं को एड्रेस करने के जिशा में हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक समगरत है भारत के के विकास को ले करके हम आगे बढ़ने के लिए चल जाए एक और हमने विश्य लिया है कि आजहादी का अंदोलन कि देश में कि सैक्ड़ो साल की गुलामी के दर्म्यान कोई वर्ष ऐसा नहीं रहा है हिंदुस्तान का कोई ने कोई कोना आजहादी के लड़ाई लड़ता रहा है कि सैक्ड़ो सालों तक हर वर्ष कहीं न कहीं बलिदानियों की परंपरा रही है लेकिन आजहादी को जब महत्मा गांदी ने जनांदोलन बना दिया तो उस देख बहुत बड़ी ताकत पाई है जैसे आजहादी पाने में जनांदोलन एक बहुत बड़ा स्वसक्त माध्यम बना कोई रेंटिया काता है तो आजहादी के लिए कोई प्राउड सिख्या करता है तो आजहादी के लिए कोई सफाई करता है तो आजहादी के लिए कोई शिख्यत के नाम काम करता है आजहादी लिए कोई खादी के कपड़े पहनता है गांदी जी ने उसको बहुत बड़ा एक व्यापक रूप दे दिया था है भारत कव भी विकास के लिए कि विकास को जनांदोलन बनाना है और एक सफल प्रयोग आप देख सकते हैं स्वच्छता हमारे देश में पहले हम गंदगी की चर्चा करते थे गंदगी के विशे में हर बार खबरे भी आते थी बाते भी आते थे सब होता था लेकिन पिछले पांच साल में स्वच्छता की चर्चा हो रही है इसका मतलब यह नहीं कि गंदगी खतम हो गई थी लेकिन स्वच्छता की चर्चा करते करते हमने गंदगी को एड्रेस किया यहने positive thinking को बढ़ाते बढ़ाते negativity को खतम किया और इसमें मुझे देश के सभी media house की मदद मिली मैं आज उनका अभार व्यक्त करना चाहता हूं देश की युवा पीड़ी की मदद मिली और वह जनांदोलन बन गया स्वच्छता के लिए कोई सरकार अपने खाते में सफलता का दावा नहीं कर सकती है जनांदोलन बना जब जनांदोलन मनता है तो कितनी बड़ी सफलता मिलती है और इसलिए हम विकास को जनांदोलन बनाने की दिशा में केंद्रस्त विचा ले करके चलना चाहते हैं यह भी सही है कि आखिर कर गरीबी से लड़ना है तो पचास साल के सारे प्रयोगों ने बताया है कि दिल्ली के एर कंडिशन में बैटे हुए लोग गरीबी को परास्त नहीं कर सकते हैं हम लोग मैं कोई किसी और के लिए नहीं कह रहा हूं कि गरीबी गरीबी को परास्त कर सकता है यह हमारा मंत्र है और इसलिए एमपावर्मेंट और पूबर अब जब हम गरीब को घर देते हैं तो उसकी आवश्यक्ता पुरी होती है नए एस्पिरिशन जगते हैं और वो उसके लिए सोचता है अब गर मिला है तो कर्टेन के लिए थोड़े पैसे बचाओ वो सोचता है महवान आएंगे तो दो चेहर के लिए पैसे बचाओ उसके उसका दिमाँ बदलना सुरू हो जाता है चीजे मैं छोटी बता रहा हूं लेकिन मैं धर्ती का इंसान हूं इसलिए बदलाओं को बड़ी बारी किसे देख पाता हूं और इसलिए कि ए एमपावर्मेंट और सिटीजन और पर्टिकुलरली एमपावर्मेंट और पुवर कि पे जन्ता को कुछ भी दो कंपड़ता है जन्ता को कुच भी दो कंपड़ता है जञा यह मैं समझता हूं कि देशवास्टीउं का अफमान है और हमारा देश ऐसा नहीं है एक बार लाल के लिए से मैंने कहा था कि जो संभव हो अपनी गैस सबसेडी क्यों नहीं छोड़ते हैं और मेरा देश गर्व के साथ कह सकता है सवा करोड से जादा परिवारों ने गैस सबसेडी छोड़ते हैं हमने रेलवे के रिजर्वेशन के फॉर्म में लिखा था कि आप सीनियर सिटीजन है आप रेलवे यात्रा में कुछ भी पाने के हगदार है सबसेडी पाने के हगदार है लेकिन अगर आपके आर्थिक सिटी ऐसी है कि जरूरत नहीं है तो आप इसको छोड़ सके तो अच्छा होगा छोटना सबाइक के उस रिजर्वेशन फॉर्म में लिखा है आप हैरान हो जाएंगे मेरे देश के 50 लाग से ज्यादा सिनियर सिटीजन ने सबसीडी लेने से मना कर दिया और पूरी टिकट से ट्राविलिंग किया देश के अंदर यह जो ताकत है हम उसको एड्रेस कर करना चाहते हैं हम इसको बंग देना चाहते हम नागरिक पर भरोसा करना चाहते हैं हम नागरिक के यह जो क्योंकि हमी देश बना बनाना चाहते नहीं है हिंदुस्तान के 130 करोड़ लोग भी देश को बड़ा बनाना चाहते हैं और इसलिए हमने हमारी सारी योजनाओं में नागरीकों की शक्ति है उस शक्ति को हमारे विकास का आधार मानने का ये इस पत्र में हमारे कारकमों की रचना के केंदर में दिखेगा हमारे देश में ब्रस्टाचार की चर्चा बहुत हुई है शासकी विवस्ता में ब्रस्टाचार को कंट्रोल करने में हमने बहुत सबलता पाई है गुड गवर्नांस एजी गवर्नांस टांस्परेंट गवर्नांस एकांटेबल गवर्नांस रिस्पॉंसिबल गवर्नांस इन सारी बातों को बल देते हुए शासन विवस्ता में हमने कई कि हमने कई अधिकार बहुत नीचे तक हमने दे दिये हैं ताकि अकाउंटीबिलिटी बढ़ रही है लेकिन टेक्नलोजी ने बहुत बड़ी मदद की है टांसपरंसी में कि जंदन आधार मोबाइल वारा हमारा जैम योजना हो या यह मार्केटिंग का हमारा प्रयास हो बहुत बड़ा सफलता मिली है इस चीजों को हम नीचे तक परकॉलेट करना चाहते हैं और उसको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं किसान के लिए पैंशन की बात हो खेत मजदूर क कदम के और हम आगे बढ़ रहे हैं ताकि वह एक शौड जिन्दगी जीने के लिए अपने परिवार के साथ काम करने के लिए सफलता से आगे बढ़ेगा ऐसे अनेक विश्वों की चर्चा आज यहां पर हमारे साथियों ने की हैं लेकिन मैंने पहले ही कहां सभी शेत्रों म हैं जब हम बात कर रहें तब यह हमारा संकल पर प्त्र इस न पात्र बेटर राश्ट की समरुद्धी का भी पत्र है इन सारी बातों के साथ आपको यादधy होगा हम नभ्ये के दसक में बार बार सुनते जी, कीश्वी सदि आरहे हैं कीश्वी सदि आरहे हैं लेकिन देश को उसके लिए तयार करने में हमने मोका गमा दिया 21 वी सदी एक नारा बन गया चुनाव में बोला जाता था चर्चा होती थी 21 सदी में तो हम दो दसकतों पार करने के पहुंच गये हैं 2022 आजादी के 75 साल है और कुछ ऐसे एतिहासिक पल होते हैं जो प्रेणा के लिए बहुत बड़ी ताकत रखते हैं अगर गांधी 150 तो अपने आपने स्वच्छता के लिए प्रेणा का कारण बन सकते हैं आजादी के 75 साल प्रेणा का कारण बन सकते हैं अब हम सुनते हैं कि 21 सदी एशिया की सदी है अगर 21 सदी एशिया की सदी है तो भारत उसको लीड करें या न करें करना चाहिए कि नहीं कर चाहिए कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं हमारा संकल्प पत्र है हम संकल्प के साथ च जब हिंदुस्तान की आज़ादी के 100 साल होगे 2047 आज़ादी के 100 साल हो तब देश डेवलपिंग कंट्री से डेवलप कंट्री के उचाई को कैसे पार करें और ऐसी बहुत सी बाते हैं बहुत सी बाते कह सकते हैं लेकिन मैं 2047 के और नहीं ले जा रहा हूँ आपको लेकिन 2047 का जो मजबूत फाउंडेशन है 2019 से 24 में रखना होगा 2019 के 24 के मजबूत फाउंडेशन के आधार पर ही 2047 आज़ादी के 100 साल देश और वो हिंदुस्तान के हर नागरी का सपना बने एक मास मूमेंट बने हमें देश को वहां ले जाना है और एक बार ये हम विजाज पैदा कर देते हैं हमने गोश्णा पत्र में संकल्प पत्र में इस बात का इशारा किया है लेकिन हमने जो विस्तार किया है वो इन 5 सालों के लिए किया है और उसमें हमने 2022 आज़ादी के 15 साल को देश के सामने हमने अपने आपको कटड़े में खड़े कर करके accountability के लिए प्रसुत किय है यह अपने आपने बहुत बड़ा भॉट बड़ा हमारा निर्णहाई है और हमने किया है देश ब्रक्साचार को सहले को तैयार नहीं है मुदा कानू नियमों की व्यवस्ता आप हमारा एक परोच हो और हम इपानदारी को बल देटे हुए कि इमानदारी की प्रतिष्टा को बढ़ाते हुए ब्रक्साचार से मुक्ति के दिशा में जाना चाहते हैं हमने देखा होगा कि 19 सताब्दी में हमारे देश में जो सामाजिक बुराईयां आई थी बहुत बड़ी मात्रा में बुराईयों ने समाज को जगड लिया था उच समय के नेत्रुत्वने एक तरव आजादी का जंग चल रहा था लेकिन 19 सताब्दी में जादा तर सामाजिक सुधार के अभ्यान हुए बड़ी हिम्बत के साथ हमारे देश के अनेग महपुरुष निकले और उन्होंने किया आज समय की मांग है कि हमारी खास करके राजनीतिक व्यवस्ता में शासक के व्यवस्ता में जो बुराईयां घर कर गई है कि 19 वी सताथी में सामाजिक बुराईयों के खिलाब जिस प्रकार से एक जन चेत्रा का अंदोलन चला आने वाले दिनों में इन एक निश्चित फ्रेमबर की व्यवस्ताओं के भीतर इस प्रकार की जो बुराईयां गुज गई है उसके खिराब कदम भी ले रहे हैं नीतिया भी बनानी है निलने भी करने हैं लेकिन जन सामाने का दबाव भी बढ़ाना है एक जन आंदोलन भी करना है सुधार के किसान हमारे केंद्र में हैं देश के नवजवान वह आने वाले पांच साल में 2047 का भविश्यताय करने वाले हैं और इसलिए देश के नवजवानों को उस प्रकार से परवरीश हो देश के नवजवानों के लिए उस प्रकार के अवसर जिसमें हम कहें सो लाग करोड रुप बहुत उंचे लक्ष ले करके हम चल रहे हैं जो पूरी व्यवस्ता को आर्थिक आधार को एक नई ताकत देगे और एक ऐसा परिवेश जो हिंदुस्तान इस पांच साल में ऐसे सिटी में ला देना है ताकि वो 2047 की हाकांग्षाओं को अपना सपना बना ले और सपना बना कर करके हम उस दिशा में सरकारे आगे बढ़े उस बात को ले करके एक फांडेशन का काम भी हम इसके साथ साथ करेंगे आकांग्षाओं को पूर्ण करने का सपना ले करके हम आगे बढ़ रहे हैं मैं फिर एक बार इस संकल्पपत्र की रचदावें जिस स्रीम ने काम किया है उनका अभिननन करता हूं मैं बारी की में छोटे छोटे प्रोग्राम की रिचना में नहीं गया हूं एक मूल तह राष्ट को आगे पांच साल में किस दिशा में जाना चाहिए बैक अप दो माइंड मेरे मन में क्या विचार रहते हैं उसको मैंने अभीवक्त करने का प्रया किया है मैं फिर एक बार आप सबने जो कुछ भी सहयोग दिया है उसके लिए आपका धन्यवाद करते हुए मेरी वानी को विराम देता हूं धन्यवाद